Hi viewers, welcome back to English writing skills. पिछले वीडियो में हमने देखा था कि इंग्लिश राइटिंग स्किल्स में लेटर राइटिंग में क्या-क्या चेंजेस हुए हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी नोटिस राइटिंग के चेंजेस के बारे में। नाइन्थ से प्लस टू तक अब नोटिस राइटिंग भी एमसीक्यू फॉर्मेट में आएगा। एग्जाम्पल के लिए ये इलेवेंथ के पेपर का नोटिस राइटिंग क्वेश्चन है। इसमें आपको दिया गया है section B creative writing skills and grammar, question 19 से 23 तक attempt any 4 out of 5 questions given below. You are Sumit और Sarika, sports secretary of K M public school Bhiwani. ध्यान से देखिए, स्कूल का नाम दिया गया है के एम पब्लिक स्कूल भिवानी। आपका नाम दिया गया है, अगर आप बॉय हो तो सुमित और गर्ल हो तो Sarika. Your school has decided to organise a singing competition. Draft a notice for your school notice board informing the students of class 11 and 12 to attend the competition and cheer the participants. जो सारे आपके क्वेश्चंस बनेंगे वो सब इसी में से ही बनेंगे, इनमें से ही आंसर है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको पेपर में क्या करना है, इसको आपको ध्यान से पढ़ना है। आफ्टर that आपको ये फॉर्मेट दिया जाएगा, नोटिस राइटिंग का फॉर्मेट होता है ये। इसमें आपको क्वेश्चन 19 ऊपर ही ब्लैंक दिया गया है। तो यहाँ हम क्या करते हैं, सबसे पहले यहाँ क्या आता है, स्कूल का नाम आता है। तो स्कूल का नाम आपको दिया गया था, एबीसी स्कूल दिल्ली नहीं था, नवयुग पब्लिक स्कूल कोलकाता नहीं था, बोथ ए एंड बी या नन ऑफ द अबव। तो दोनों स्कूलों में से नाम नहीं था, क्योंकि क्या दिया गया था आपको एक बार दिखाती हूँ। आपको के एम पब्लिक स्कूल भिवानी दिया गया है, तो जो इसमें दिया गया है वही आपका राइट आंसर आएगा। अगर ये ऑप्शंस में नहीं है तो आपको नहीं करना। तो यहाँ आपका राइट आंसर आएगा option D, none of the above. Next देखते हैं क्वेश्चन 20। ये स्कूल का नाम हो गया, ये नोटिस हो गया, ये डेट हो गई। इसके बाद हम क्या करते हैं, लिखते हैं कि ये नोटिस किस चीज़ के बारे में है। तो ऑप्शंस देखिए, sing competition, inviting a song competition और a singing competition, both A and B. तो आपका राइट आंसर है option C, a singing competition. ये भी आपको नोटिस में दे रखा है। नेक्स्ट देखते हैं question 21। All the students are hereby informed that, यहाँ से आपका क्वेश्चन 21 आता है कि सभी स्टूडेंट्स को आपको बोला गया है कि डांस कंपटीशन के बारे में इन्फॉर्म कर रहे हैं। तो ऑप्शंस देखते हैं, The school organises, the school will be host, तो होस्ट नहीं कर रहा है, ऑर्गेनाइज कर रहा है स्कूल, लेकिन द स्कूल इज़ ऑर्गेनाइजिंग करने जा रहा है, ये आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट देखते हैं, students of class eleventh and twelfth dash to attend the competition. Options देखिए, will be informed, are informed, were informed, both A B and C. तो जो नोटिस राइटिंग होता है वो हमारा प्रेजेंट टेंस में होता है, तो यहाँ आएगा आपका option B, are informed. Last question देखते हैं twenty three, as per the schedule below, ये आपको शेड्यूल दिया गया है सारा और यहाँ पे आपको ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन बताना है। तो ये भी आपको ऑप्शंस देखिए, discourage the losers, cheer the participants, clap the winners, all of the above. All the above तो आएगा ही नहीं, जब आप स्टेटमेंट पढ़ेंगे कि शुरुआत में आपको क्या दिया गया था तो वहाँ पे था चीयर द पार्टिसिपेंट्स। तो इस तरह से आप अच्छे से रीडिंग करके क्वेश्चंस को ध्यान से करेंगे तो आपके फुल मार्क्स आने की पूरी गारंटी है। तो आगे से नोटिस राइटिंग, लेटर राइटिंग, सब राइटिंग स्किल्स एमसीक्यू फॉर्मेट में आने वाली हैं। बहुत ही इजी होता है ये, बस थोड़ा सा आपको क्या करना है कि रीडिंग ही ध्यान से करनी है। तो देखते रहिए हमारा चैनल ऐसे ही और वीडियोस के लिए।